जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kumar S K sir में। कैसे हो सभी लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं medical unfit point, यानी कि इसका किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट मेडिकल के अनुसार अमान्य होगा, यानी कि आपको डायरेक्ट रिजेक्ट कर दिया जाएगा। वो पॉइंट हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। दोस्तों देखिए दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक वेरिकोज वेन के बारे में, यानी कि वेरिकोज वेन क्या होता है, वो कैसे बनता है और उसका इलाज क्या होता है और उसका इलाज कराकर हम फिट कैसे होए, यानी कि मेडिकल में फिट कैसे होए। मेडिकल गाइडलाइन के अनुसार आपको वेरिकोज वेन है तो आपका किसी भी प्रकार का ट्रीटमेंट मान्य नहीं होगा, यानी कि आपका ट्रीटमेंट कराकर जाने के बाद भी आपको डायरेक्ट अनफिट कर दिया जाएगा। तो उससे कैसा बचा जाएगा और आप कैसे फिट हो सकते हो अगर आपके भी वेरिकोज वेन है तो। देखिए दोस्तों, पहले हम आपको वेरिकोज वेन होता क्या है उसके बारे में आपको थोड़ा समझा देता हूँ। ये मेडिकल गाइडलाइन के अनुसार है कि वेरिकोज वेन, आप इसका देख पढ़ सकते हो या स्क्रीनशॉट ले सकते हो। मैं इसका कंप्लीट में आपको लास्ट में समझाने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, बात करते हैं पहले हम कि वेरिकोज वेन होता क्या है। तो वेरिकोज वेन का दूसरा नाम है आपका वेरिकोसाइटिस, यानी कि आपको वेरिकोसाइटिस भी देखने को मिल सकता है। यानी कि ये समस्या तब उत्पन्न होती है जब नसें बड़ी, चौड़ी या रक्त से ज़्यादा भर जाती है। वेरिकोज वेन अक्सर सूजी हुई और उभरी हुई नसों सूजी हुई उभरी हुई नसों के रूप में सामने आती है और ये नीले या लाल रंग की दिखती है, जिसमें अक्सर दर्द महसूस होता है। यानी कि इसमें दर्द भी होगा, अगर कुछ कैंडिडेट के दर्द भी नहीं होता है तो भी वो वेरिकोज वेन होता है। ये समस्या आमतौर पर महिलाओं में बहुत आम होती है। पच्चीस फीसदी वयस्क वेरिकोज वेन की समस्या से ग्रसित है और अधिकतर मामलों में वेरिकोज वेन टांगों को प्रभावित करती है। वेरिकोज वेन आपको इस प्रकार का दिखाई देगा जो इस पिक में लगा रखा है मैंने। जो कैंडिडेट ज़्यादातर रनिंग करते हैं या फिर जो कैंडिडेट जो ज़्यादा खड़े रहते हैं, उनमें अक्सर पैरों पर, घुटनों पर के पिछली साइड आपको वेरिकोज वेन देखने को मिलेगा। अब इससे आपका जो बच्चा कैसे जा सकता है वेरिकोज वेन से, वो हम देखेंगे कि वेरिकोज वेन से आप कैसे बच सकते हो और आप वेरिकोज वेन फिट कैसे हो सकते हो। वेरिकोज वेन के लक्षण आपको, यानी कि वेरिकोज वेन सबसे प्रमुख लक्षण है नसों का दिखना। इसमें दर्द, सूजन, भारीपन और ऐंठन भी रहती है। इस प्रकार का आपको वेरिकोज वेन नजर आएगा। इस प्रकार का आपको वेरिकोज वेन नजर आएगा। अगर आपके वेरिकोज वेन है तो उसमें क्या होता है, एक टेस्ट होता है। कौन सा टेस्ट होता है? एक टेस्ट होता है, डॉपलर टेस्ट होता है। अगर डॉपलर टेस्ट के अंदर अगर आपका वेरिकोज वेन पाया गया है तो आपका वो unfit point है, यानी कि आपको डायरेक्ट ही अनफिट कर दिया जाएगा, उसमें कोई भी आपको चांस नहीं मिलेगा। और बात करते हैं इसके कि इलाज कर कर इससे कैसे बचा जा सकता है, यानी कितने प्रकार से हम इसका इलाज करवा सकते हैं। तो मैं बता दूं दोस्तों, इसका इलाज है जो तीन इलाज है, प्रमुख तीन इलाज है। पहला इलाज की बात करें तो इसके कैसे कर सकते हो। पहला इलाज आपका, पहला ट्रीटमेंट है इसका कि आप इसे छोटा वेन है, अगर वेरिकोज वेन छोटा है तो आप उसे इंजेक्शन द्वारा, जी हाँ दोस्तों, इंजेक्शन द्वारा भी आप उसको ठीक कर सकते हो। और आपको जो मेडिकल के कम से कम आपको दो महीने पहले वेरिकोज वेन का आपको ट्रीटमेंट करवाना है ताकि वो, वो पकड़ में ना आए। और मेडिकल के समय आपको ये नहीं बताना है कि सर मैंने वेरिकोज वेन था वहाँ पर यहाँ पर ट्रीटमेंट करवाया था, ठीक है। दूसरे की बात करते हैं, दूसरे ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो दूसरा ट्रीटमेंट क्या होगा? दूसरा ट्रीटमेंट है आपका सर्जरी। सर्जरी दूसरा ट्रीटमेंट आपका वहाँ पर कट लगाकर उस वेंस को निकाला जाता है, यानी और वहाँ पर क्या होता है कि फिलअप होने में काफ़ी टाइम लग जाता है सर्जरी के अंदर, इसलिए थोड़ा सर्जरी कम कारगर होता है। और बात करते हैं हम तीसरा कि तीसरा ट्रीटमेंट क्या है। तीसरा ट्रीटमेंट है आपका लेजर ट्रीटमेंट। लेजर ट्रीटमेंट से क्या होता है कि लेजर किरणों के द्वारा ये वेरिकोज वेन है उसको क्या होता है कि जला देते हैं, जिसके घाव आपके नहीं होता है, जिससे आपका वो घाव पंद्रह से पच्चीस दिन के अंदर आपका घाव पूरी तरह से रिकवर हो जाता है और आप मेडिकल में फिट हो सकते हो। सबसे कारगर इलाज की बात करें तो आपका लेजर ट्रीटमेंट है। सबसे कारगर इलाज आपका लेजर ट्रीटमेंट है। लेजर ट्रीटमेंट से आपका केलोइड बनने की भी कोई संभावना नहीं है और आपका ट्रीटमेंट भी, आपका जो घाव है वो भी पंद्रह से पच्चीस दिन के अंदर पूरा क्लियर हो जाता है। लेजर ट्रीटमेंट करवाकर आप मेडिकल में फिट हो सकते हो। परंतु अगर आपने मेडिकल के समय आपने अगर ये एक्सेप्ट कर लिया है कि मैंने लेजर ट्रीटमेंट करवाया है वेजर वेरिकोज वेन का, तो आपको डायरेक्ट अनफिट कर दिया जाएगा, यानी कि वेरिकोज वेन का किसी भी प्रकार का इलाज अमान्य है, तो आपको वहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करना है।
अगर आपने वेरिकोज वेन का इलाज करवाया है तो वहाँ पर बोल देना सर एक छोटा सा कट लगा था उसका इलाज करवाया है, ठीक है। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।